ईद उल फितर की नमाज अदा कर मुल्क में अमन चैन की दुआ मांगी। सुरक्षा व्यवस्था के दृष्टिकोण से बानपुर पुलिस थानाध्यक्ष जय प्रकाश चौबे के नेतृत्व में चौकस रही। आज कस्बे में ईद उल फितर का पर्व शांतिपूर्ण तरीके से आपसी सद्भाव के साथ संपन्न हो गया। आज सुबह 8 बजे टीकमगढ़ रोड पर स्थित ईदगाह में हाफिज शाहिद रजा कादरी ने ईद उल फितर की नमाज अदा कराई। बताते चलें आज सुबह से कस्बे में काफी चहल पहल साफ तौर पर देखी जा सकती थी। मुस्लिम धर्मावलंबियों में सुबह से ही हर कोई जल्दी से जल्दी तैयार होकर ईदगाह पहुंचना चाह रहा था, जहां पर उपस्थित इमाम साहब शाहिद रजा कादरी ने ईद उल फितर के महत्व पर प्रकाश डाला जिसमें गरीबों की मदद व फितरा जकात आदि के बारे में लोगों को समझाया व नमाज का तरीका बताया और उपस्थित लोगों को इसके महत्व से अवगत कराया कि इस्लामी कैलेंडर के रमजान महीने के बाद सवाल के महीने के आगमन पर ही ईद मनाई जाती है और इस अवसर पर सारी दुनिया के मुस्लिम धर्मावलंबी ईदगाहों में जाकर ईद की नमाज अदा करते हैं व सेवैयां खिलाकर ईद की खुशी मनाते हैं। बताते चलें कि रमजान के दो अशरे में मौसम ने अपना मिजाज बदला, लिहाजा गर्मी और उमस भरे मौसम में मुस्लिम धर्मावलंबियों ने रोजा रखकर तिलावत व इबादत करके अल्लाह की इबादत की। इसी क्रम में अलविदा जुमा की नमाज के अवसर पर ही ईद की नमाज का वक्त तय किया गया था। इसके बाद हाफिज साहब ने तय वक्त पर ईद की नमाज अदा कराई व इसके उपरांत मुल्क में अमन व चैन और बेहतरी की दुआ मांगी। इस अवसर पर हाफिज शाहरुख रजा, पूर्व ग्राम प्रधान प्रतिनिधि साहवेंद्र प्रताप सिंह, हाजी कलीम अहमद सदर अख्तर खां, नायब सदर आमिर खां मंसूरी, अंसार खां, अनीश खां मंसूरी, साबिर खां, ईबू लंबरदार इदरीश खां, कलीम अहमद अलीम खां व कस्बा प्रभारी वीरेंद्र सिंह, एसआई मनोज खान सहित पुलिस स्टाफ मौजूद रहे व सभी ने ईद की शुभकामनाएं प्रेषित की। बानपुर से मनोज नामदेव की रिपोर्ट।